तो जय हिंद ऑल, कैसे हो आप सब दोस्तों? मैं स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है EXPERT KNOWLEDGE। तो गाइस फाइनली आप सबके लिए खुशखबरी आ चुकी है, मेरे भाइयों के लिए, मेरी बहनों के लिए। आपके जो गाइस कुछ टाइम पहले फॉर्म फिलअप करवाए गए थे एएससी में, Army Service Corp में। गाइस ध्यान दीजिएगा, आपके कुछ टाइम पहले फॉर्म फिलअप करवाए गए थे एएससी में, Army Service Corp में। आपके जो गाइज एडमिट कार्ड हैं वो रिलीज़ कर दिए गए हैं एएससी की तरफ से, ASC Bangalore की तरफ से। बहुत सारा कमेंट मुझे आ रहा था कि सर एडमिट कार्ड कब तक आएंगे। तो गाइज फाइनली जो आपके एडमिट कार्ड हैं वो रिलीज़ कर दिए हैं, ठीक है। तो गाइज हम चलते हैं आपके नोटिफिकेशन पे, जो आपकी भर्ती का नोटिफिकेशन आया था। आपको पता है आपकी जो नंबर ऑफ पोस्ट थी 236 थी, 236 टोटल पोस्ट थी आपकी। अगर गाइज बात करूँ वैकेंसीज के बारे में, एएससी सेंटर साउथ में आपकी जो टोटल पोस्ट थी 146 थी। एएससी सेंटर नॉर्थ में आपकी जो गाइज पोस्ट थी वो थी 90, ठीक है, 90 पोस्ट थी टोटल। अगर पोस्ट के बारे में बात करूं मैं यहाँ पे 236 आपकी टोटल पोस्ट है, अलग अलग रीजन वाइज दे रखी है ये, लेकिन आपको पता है काफ़ी सारी अच्छी पोस्ट थी आपकी इसमें। आपकी क्लर्क की पोस्ट थी इसमें, जो मैंने आपको बताया था, वीडियो मैंने बनाया था इस पोस्ट के लिए, और फॉर्म कैसे फिलअप करना उसके रिगार्डिंग भी मैंने आपको अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियो अपलोड करवाई थी, मतलब आपको वीडियो प्रोवाइड करवाई थी, है ना। तो गाइज मैं उम्मीद करूंगा आपने फॉर्म पक्का फिलअप किया होगा। आपकी ट्रेड्समैन मेट लेबर में आपकी जो पोस्ट थी 109 पोस्ट थी और ये सबके लिए वैकेंसीज थी और आपने फॉर्म फिलअप किया होगा। तो गाइज फाइनली जो आपके एडमिट कार्ड थे वो आ चुके हैं। गाइज एडमिट कार्ड कहाँ पे आ रहे हैं सर, कितने परसेंटेज बेस पे आए हैं, क्या सर सबके एडमिट कार्ड आए हैं? आपको भाई प्रॉपर तरीके से पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। प्लीज़ गाइज वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। अगर आप अब की बार एएससी में भर्ती होना चाहते हो या फिर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब में भर्ती होना चाहते हो, आपको चैनल सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि गाइज आपको मेरे चैनल पे गवर्नमेंट जॉब के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है, तो आपको चैनल सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। तो गाइज देखिए यहाँ पे टीममेट की पोस्ट है, बार्बर की पोस्ट थी, मेल के लिए थी ये, और सीएमडी ड्राइवर की पोस्ट थी आपकी, काफ़ी अच्छी वैकेंसीज थी आपकी। गाइज आपके एडमिट कार्ड है वो रिलीज़ कर दिए हैं और गाइज आपको बुलाया गया है। तो भाई मैं आपका यहाँ पे ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम चलते हैं डायरेक्ट एडमिट कार्ड के ऊपर। आपको मैं जानकारी दे देता हूँ एक बार इसके बारे में थोड़ा, है ना। तो गाइज हम भाई आ गए हैं एडमिट कार्ड पे। अभी गाइज मुझे यहाँ पे एक कैंडिडेट्स का मैसेज आया कि सर मेरा रोल नंबर आ गया है और सर मेरे मेल पे आया है। गाइज मेल का भी मेरे पास एसेस है, मैं आपको दिखाऊंगा आराम से, थोड़ा धैर्य बना के रखिएगा। फ्रेंड्स अभी देखिए, call letter for written and physical test for requirement of civilian group C post. Guys आपको पता है जो आपकी वैकेंसीज है ग्रुप सी की पोस्ट है और सिविल पोस्ट है। आप आर्मी के अंदर, आप आर्मी के अंतर्गत काम करोगे। गाइज ध्यान दीजिएगा, आप आर्मी के अंडर में काम करोगे। आपकी टीममेट की पोस्ट है, लेबर जिसको हम बोल देते हैं, लेकिन पोस्ट काफ़ी अच्छी है। आपको इसमें ऑफिस वर्क भी मिल सकता है, आपको फील्ड वर्क भी मिल सकता है। अकॉर्डिंग टू आपकी आपकी क्वालिफिकेशन क्या है उस बेस पे आपको इसमें मतलब आगे जब आपकी जब आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा उस टाइम का प्रोसेस है ये, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। लेकिन भाई पोस्ट बहुत अच्छी है, ये मत माने कि सर लेबर है, लेबर वेबर भाई कुछ नहीं है, अच्छी पोस्ट है। जब आप नौकरी करोगे आपको मालूम पड़ेगा, ठीक है।
गाइस देखिए यहाँ पे कैंडिडेट्स का नाम दिया गया है, आधार नंबर दिया गया है, डेट ऑफ बर्थ दी गई है। एंड गाइस बात करें ट्रेड अप्लाइड, यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए टीममेट का इन्होंने फॉर्म फिलअप किया है, एएससी सेंटर साउथ के अकॉर्डिंग इन्होंने फॉर्म फिलअप किया था। और गाइस देखिए यहाँ पे डेट 11 जुलाई को इन्होंने इनको रिपोर्ट करना है। गाइस आपका एडमिट कार्ड आया होगा तो आपको भी 11 जुलाई को रिपोर्ट करना होगा और सुबह 5 बजे एंट्री आपकी स्टार्ट हो जाएगी और सुबह सुबह 6 बजे एंट्री क्लोज हो जाएगी। मतलब भाई फिजिकल टेस्ट भी आपका इसमें होने वाला है, ध्यान दीजिएगा। और गाइस बहुत सारा कमेंट है कि सर फिजिकल टेस्ट और सर पेपर एक साथ होगा। नहीं भाई, पेपर और फिजिकल आपका एक साथ नहीं होगा, आगे पीछे होगा, ध्यान दीजिएगा। एक ही दिन इतना कुछ नहीं करवा सकते एसी वाले, जहाँ तक मुझे एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो भाई आपको क्या करना है, क्लिप बोर्ड साथ में लेके जाना। इन्होंने भाई देखो साफ साफ यहाँ पे बोला है, will carry clip board and record writing material for the written exam. मतलब पेन कॉपी आपको साथ में लेके जाना है, अपना पूरा बोरी बिस्तरा बांध के जाना है आपको। मतलब पेपर भी आपका होने वाला है वहाँ पे, 2-3 दिन आपको रुकना पड़ सकता है। तो गाइज अपनी तैयारी को बेहतरीन कीजिए, ठीक है। 11 जुलाई का पेपर है आपका, फिजिकल टेस्ट है इन सब के दौरान। तो भाई काफ़ी अच्छा आपके पास टाइम है, अभी एक महीना आराम से है आपके पास, अभी जून चल रहा है। तो भाई अपनी तैयारी को बेहतरीन कीजिए। कुछ भी आपका डाउट हो आप मुझसे पूछ सकते हो। भाई डॉक्यूमेंट में आपको गाइज देखिए यहाँ पे document to be carried by candidates, print out of this call letter. Guys आपको प्रिंट आउट लेके जाना है, आप रंगीन लेके जाओ, ब्लैक एंड व्हाइट लेके जाओ, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपके पास कॉल लेटर होना चाहिए, जो आपका ये आपके सामने दिखाया गया है, ये कॉल लेटर है आपका। आधार कार्ड आपके पास ओरिजिनल होना चाहिए, कॉपी नहीं चलेगी। टेंथ की मार्कशीट होनी चाहिए आपके पास, प्लस टू की मार्कशीट नहीं चाहिए आपको, टेंथ की मार्कशीट होनी चाहिए, क्योंकि जो आपका फॉर्म था ये टेंथ बेस पे था, ध्यान दीजिएगा। जिस बेस पे आपने फॉर्म फिलअप किया है उसी बेस के आपके पास क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। गाइस बात करें कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में, S C S T O B C के लिए भाई यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट का कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए। मैं बार बार बोल रहा हूँ आपको, कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए आपको सेंट्रल गवर्नमेंट वाला। और जो भी ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट है आपको अपने कैटेगरी सर्टिफिकेट लेके जाना है, एक साल से पुराना ना हो, ध्यान दीजिएगा। और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट जो हैंडीकैप्ड है हमारे भाई बंधु हैं, उनको भी अपना सर्टिफिकेट लेके जाना है। और गाइस देखिए आगे, above document are mandatory failing which you are not allowed to be appear in physical test and written test. Guys देखिए अगर आप डॉक्यूमेंट लेके नहीं आते हो तो भाई आपको वहां पे बैठाया नहीं जाएगा, आपको भर्ती से डिस्क्वालीफाइड कर दिया जाएगा। तो गाइस अपने डॉक्यूमेंट को कैरी करके लेके जाइएगा, अच्छे से लेके जाइए। कुछ भी आपका डाउट हो वीडियो के नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो आप। आपको चैनल सब्सक्राइब कर लेना भाई, आपको आपकी भर्ती के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी, मतलब मिलती रहेगी मेरे चैनल EXPERT KNOWLEDGE से। आपको चैनल सब्सक्राइब कर लेना। एडमिट कार्ड आपके आ चुके हैं, डंके की चोट पे बता रहा हूं मैं, एडमिट कार्ड आ गए हैं आपके। और भाई आपको कैसे का आपको पेपर कैसे सोल्व आउट करना है, कैसे आपको फिजिकल टेस्ट क्वालिफाइड करना है, प्रॉपर तरीके से पूरी जानकारी आप पूरी जानकारी आपको मेरे चैनल EXPERT KNOWLEDGE पे मिलती रहेगी। तो आपको चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कीजिएगा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद होगा। And thank you so much दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।